अज दोस्तों आ जम्तगा रहें ने मेड बना रहें इसकी थोड़ी पानी पूरी द्गाणे को कूल लगाने के लिए बनाया है ने एक तो आज कब लिखांग करने के बाद सो बिखा थे आपको कैसे बनाएंगे बेड इस पर अभी ऐसा अभी ड़ बनाया है इस पर इसमें से गास निकारेंगे और फिर उसके बाद यह ऐसा बनेंगा जैसा इस तरुप होए देख एक त्याप आप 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 इसनी झाप आप आप आप, आप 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 डुषी आ अर आप, आप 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 आपड है बत्ट बत्ट जाँ जैट है बस्त टाँ उड़ाँ, जासे बत्त जाँ, है बत्टा कापूँ एका एंट बड़े मेन्टी बंदेब चारे हैं ये पूरा खेत इनने पिछे साफ कर दिया है ये देखिए ये ये पेस्पेशल बंदला आज देडी वे बहुत जादा मेन्ट कर ली है आप देख सकते हैं परसीने से मैं चुड़ चुड़ हो गया हूँ परसीने से बुरे हाल हो गया परसीने साथ अजिए इसमें खाद जाल रहा है हज़र अजिए इसमें खाद जाल रहा है हाजर यहां शाल बंदलबर योई बंदलिए फाल आलने के लिए बला रहा हमें न स्पेशल इसमें खाद बड़े हिसाफ से डालता है तो हम आःते हम तो इसमें आपर लाए ओसे ख्राब हो जाती हिस अधिक pluggingгов बढ़ी इम्हानत करीशनें बचा रहे हैं अब आप देखे यह देख सकते हैं पीछे पुरा खेत हमने आल साफ कर दिया बीन का इसमें मेड़े बना दी बढ़िया अब इसमें खुला पाणी लगेगा और 15-20 दिन वादस में कड़ाना जाएगा देख सकते हैं थक गया है अब हमोगे हमने भी इन सारी कर दी साफ जे इसमें बेड हमने कर दिये और यह बंद्ध कर दिये और यह बंद्ध बंदा है हमारा बसंत इसका नाम है समीर यह है बसंत यह मस्टर मैंड बंदा आप यह के खेद पूरा साफ बगवान ने आज ने बढ़ बड़ी देब हो गए नहीं तो रोड़गी थी मारी बीने तो बस आज की वीडियो में इतना ही था और देखते ही हमारी वीडियो आग कुछ है तो आज बड़ी मेहनत करी हमने लुक अपने खेट की बैड बनाने के बाद बीन चमगी बढ़िया अब इसमें कूल लगेगी कल